नमस्कार, मैं आमिर और आप देख रहे हैं Democratic Charkha. साल 2023 में Bihar में बेरोजगारी दर 19.1% की रही और ये आंकड़े सिर्फ कागज़ों पर नहीं हैं। छठ की छुट्टी के बाद ट्रेन की भीड़ भी इस आंकड़े को साबित करती है। Bihar में लगभग हर दूसरे घर का कोई व्यक्ति बाहर काम की नीयत से रह रहा है। कोई मजदूरी कर रहा है तो कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। पत्रकारिता भी लोग दिल्ली जाकर करना ही ज़्यादा बेहतर समझते हैं। इस मजबूरी और सरकार की नाकामी को समाज ने एक फैशन स्टेटमेंट बना दिया है। आज के समाज में अगर कोई काम के लिए बाहर नहीं जा रहा है तो समाज में उसकी काबिलियत पर भी सवाल उठा दिया जाता है। सरकार ने बड़ी सफाई से अपने गिरेबान को साफ कर लिया है। लोग बाहर क्यों जा रहे हैं? क्योंकि Bihar में उन्हें काम नहीं मिल रहा है। कभी महाराष्ट्र में Bihar विरोधी मूवमेंट होता है तो कभी तमिलनाडु के डीएमके नेता बिहारियों को टॉयलेट साफ करने वाला कहते हैं। लेकिन इन सबके पीछे Bihar सरकार की रोजगार को ख़त्म कर देने की एक बड़ी वजह है। Bihar सरकार ने एक स्ट्रैटेजी के तहत राज्य से रोजगार को ख़त्म किया है और इसे प्रवासियों का राज्य बना दिया है। सुपौल में भी एक ऐसा चरखा केंद्र हुआ करता था जहां ग्रामीण चरखा काट कर रोजगार से जुड़े हुए थे, लेकिन सरकार ने इस केंद्र को भी बंद कर दिया। नतीजतन अब इस गांव के अधिकांश युवा मजदूर बनकर बाहर जा चुके हैं। देखिए विमलेंदु की ग्राउंड रिपोर्ट।
आप ये चरखा केंद्र को देख रेख आप ही कर रहे थे चरखा केंद्र का यहाँ पे?
नहीं, हम सर्वोदय में प्रखंड अध्यक्ष थे और इनका भी देखभाल करते थे।
अच्छा।
ग्राम भारती का द्वारा काम संचालित होता था।
हम्म। जी।
आ उसमें हमारा भी योगदान था जो हम देखते सुनते थे। D D C D D C जो है था, उन्हीं के द्वारा यह तरह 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 के तरह केंद्र बना।
हम्म।
और उससे पहले ग्राम भारती द्वारा यहाँ करघा था, कपड़ा बुनाई हुई हो रही थी। उसके बाद में डी डी सी साहब ने यहाँ की देख रेख में चरखा दिया यहाँ पचास ठो।
अच्छा।
यहाँ तीन चार ठो चरखा केंद्र बनाया।
हम्म।
एक ठो गद्दी हनुमान नगर।
ये चरखा केंद्र यहाँ पे जो है, इसमें आप लोग कभी काम किए हैं?
हम्म। नहीं किए हैं।
तो आप लोगों के समय ये चरखा केंद्र चलता था?
हमरा आरके लिए तऽ नहि चलैत रहै।
कभी नहीं। जब से देख रहे हैं ऐसे खंडर ही देख रहे हैं आप लोग।
हाँ, ओहिना खंडरे खड़ा छै।
क्या अभी यदि ये चरखा केंद्र खुल जाती है, यहाँ पे रोजगार मिलना शुरू हो जाता है, तो आप लोग काम करेंगे?
करेंगे ना।
करेंगे ना।
आप लोग ये चरखा केंद्र में काम किए थे क्या?
हाँ।
कितने समय तक लगभग काम किए होंगे?
अरे आठ बजे से लए कऽ ने दस बजे ग्यारह बजे तक बारहो बजे तक।
अच्छा, मतलब कितने समय तक, छः महीना, साल भर, कितने दिनों तक काम किए थे?
डेढ़ साल तक काम चललै।
डेढ़ साल तक किए थे।
तब
क्या मुख्य रूप से यहाँ पे किस हिसाब से काम होता था?
चरखा काटैत रहियै तऽ ओहिमे कोनो आमदनी नहि भेलै।
सूत से आप लोग चरखा काटते थे, तो उसका पैसा मिल जाता था आप लोगों को?
हाँ। नहि मिललै एको टाका
डेढ़ साल तक आप लोग काम किया, आप लोगों को पैसा नहीं मिला उसका, कुछ भी पैसा नहीं मिला।
नहि। किछु नहि।
ये चरखा केंद्र जो है ये कब से बंद पड़ा हुआ है?
जब से हम देख रहे हैं तब से बंदे हैं।
मतलब आपका भी एज चौबीस पच्चीस साल से कम नहीं हो रहा होगा और आप जब से देख रहे हैं तब से ये बंद ही पड़ा हुआ है।
हाँ हाँ बंदे हैं।
इसको खुलते हुए आप लोगों ने कभी नहीं देखा है।
नहीं।
तो क्या चाहते हैं, ये यदि खुल जाता है चरखा केंद्र तो स्थानीय लोगों को पलायन से कुछ तो राहत मिलेगी इन चीज़ों से।
हाँ रोज़गार मिलेगा।
यदि खुलता है तो आप लोग काम करेंगे इसमें?
हाँ करेंगे।
मतलब स्थानीय लोगों के लिए एक रोजगार की साधन हो जाएगी गांव घर के महिलाओं के लिए या फिर जेंट्स के लिए जो बाहर नहीं जाना चाहते हैं।
हाँ। हाँ उसके लिए रोज़गार हो जाएगा।
अच्छा, आप अभी क्या करते हैं?
अभी बेरोज़गार हैं।
बेरोजगार हैं, रोजगार की तलाश में है, इसलिए कह रहे हैं कि खुल जाए।
हाँ।
इसको लेकर के आप लोगों ने किसी से कहा नहीं कि इसको खोलने के लिए किसी अधिकारी से, अपने प्रतिनिधि से?
उतना बात उतना जब से हम देखे तब से बंद है सब कोई खोजबीन नहीं न हुआ इसीलिए।
मतलब समझ में भी नहीं आया कि ये है क्या आखिर, ये कौन सी बिल्डिंग है गवर्नमेंट की, इस टाइप का था क्या?
हाँ हाँ हाँ। ये नहीं तो जानते थे नहीं चरखा है जहाँ पर कपड़ा बुनाई होता था पहले।
मतलब कहानियों में सुने हैं कि यहाँ पे कपड़ा बुनाई होता था, लेकिन देखे नहीं है कभी।
हाँ हाँ। नहीं देखे बुनते कभी नहीं देखे।
वहाँ पे कितने लोग काम करते थे जब ये चरखा केंद्र चलता था? तो पचास लोग यहाँ पे काम करते थे।
पचास आदमी।
पचास लोगों की रोजी रोटी इससे चलती थी उस समय।
हाँ चलती थी।
इसके बंद होने का मुख्य वजह क्या रहा है?
जो सब्सिडी देना बंद कर दिया सरकार।
सरकार ने सब्सिडी देना बंद कर दिया।
हाँ।
और जो यहाँ पे सूत कटता था वो आराम से बिक जाती थी।
हाँ खादी भंडार ले लेता था।
अच्छा, खादी भंडार ले लेते थे।
खादी भंडार था।
और कुछ कारण रहा जो ये चरखा केंद्र बंद हुई है यहाँ पे?
मेन कारण वही है, सब्सिडी बंद हुआ तो बंद हो गया।
तो अभी आप लोग ग्रामीण क्या चाहते हैं, ये चरखा केंद्र खुले? क्योंकि स्थानीय लोगों को कम से कम छोटी मोटी रोजगार तो यहाँ पे मिल जाएगी जो लोग बाहर नहीं जा पाते हैं।
हाँ होगा नहीं ऐसा तो हो सकता है। आसानी जगह मिल
यदि ये खुलती है तो अभी रोजगार के आसार दिखते हैं आप लोग को इससे।
और जगह है ना।
आपके पंचायत में वार्ड नंबर नौ में एक चरखा केंद्र है।
जी।
तो पहले जब ये चरखा केंद्र जिस समय चलती थी तो यहाँ की क्या स्थिति थी रोजगार में?
जब यह चरखा केंद्र शुरुआत में जब चल रही थी, उस टाइम में अगल बगल के लोगों, पंचायत के लोगों को रोज़गार यहाँ मिलता था, जिससे कि पंचायत में और अगल बगल के लोगों को काफ़ी खुशहाली ज़िंदगी बीतता था। लेकिन जब से ये चरखा केंद्र बंद हुआ है, तब से मजदूर क्लास के लोगों को बाहर जाना पड़ पड़ रहा है और वहाँ के बगल अगल का जो जो इसमें रोज़गार से जुड़ा हुआ था, उनके परिवार में भुखमरी की स्थिति है।
वर्तमान समय में लोग यहाँ से यदि पलायन करते हैं तो उसमें एक माना जा सकता है कि ये चरखा केंद्र भी बंद होने का कारण रहा है।
जी हाँ, चरखा केंद्र बंद बंद होने के कारण ही लोगों का जो उससे जुड़ा हुआ था उनको पलायन पलायन करना पड़ रहा है।
जिस समय ये चलती थी चरखा केंद्र, कितने लोगों को यहाँ पे रोजगार मिला हुआ था इसमें, एक अंदाज़ा?
एक अंदाज़ा कम से कम सौ लोगों को तो रोज़गार था।
सौ लोगों को रोजगार था यहाँ पे।
जी हाँ, सौ लोगों को रोज़गार था यहाँ।
ये कितने समय तक चला था उस समय?
उस समय तक चला था केंद्र। अब तो कंफर्म डेट नहीं बता सकते हैं, लेकिन कुछ सालों से जब से चरखा केंद्र जो है खादी ग्रामोद्योग भंडार जो बंद हुआ है, जो सरकार का उदासीनता जो रवैया है या जो व्यवस्था की जो कमी है, जब से ये बंद पड़ा है तो लोगों को तो आशा था कि कुछ ना कुछ दिन अब शुरुआत होगा तब शुरुआत होगा, लेकिन लोग थक हार करके मजबूर होकर के गांव से बाहर जाना पड़ा है मजदूरी के लिए।
जी। स्थानीय लोग अभी भी यहाँ के चाहते हैं कि यदि ये केंद्र खुल जाए तो काम करना।
जी हाँ, बिल्कुल चाहते हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि कितने बार लोग समूह में आए हमसे मिलने के लिए कि मुखिया जी कैसे होगा, इसको चरखा केंद्र नहीं शुरू होगा। हम इसमें प्रयास भी किए, जो जर्जर अवस्था में चरखा भवन केंद्र, हमने उसको प्रयास किया कि भाई उसको बनावे, लेकिन ऐसा प्रावधान नहीं है कि पंचायत फंड से हम चरखा केंद्र को बनावें, उसको सुदृढ़ीकरण करें।
लेकिन आप कोशिश तो कर सकते हैं, आप प्रतिनिधि हैं पूरे पंचायत के, आप कहीं पे आवेदन दे सकते हैं, क्योंकि स्थानीय लोगों को ये भी नहीं पता रहता है कि किस चीज़ को लेकर के कहाँ पे आवेदन देना है।
हाँ, कोशिश तो हम, जी हाँ, इसके लिए वरीय पदाधिकारी को हम आवेदन दे चुके हैं।
जी।
जी हाँ, आश्वासन मिला है कि सरकार के जब दिशा निर्देश आएगा फिर उसके बाद विभागीय कार्रवाई होगी।
क्या आश्वासन मिला था वहाँ से?
Bihar सरकार ने काफ़ी सफाई से Bihar को प्रवासी मज़दूरों का राज्य बना दिया है। जब कोरोना के दौरान ये मजदूर वापस Bihar आ रहे थे, तब उस वक्त Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने कई घोषणाएं और कई वादे किए थे। उन्होंने कहा था कि अब कोई भी मजदूर बाहर कमाने के लिए नहीं जाएगा, उसकी कमाने का पूरा साधन Bihar में ही, उसके राज्य में, उसके घर के पास उसका इंतज़ाम सरकार करके देगी। लेकिन उसके बाद भी ये वादा सिर्फ एक जुमला बनकर रह गया।
आज के वक्त में मीडिया भी इन सारे मुद्दों पर आपसे बातचीत करके आपको इन मुद्दों से अवगत नहीं कराना चाहती है। वो भी चाहती है कि आपको भ्रम में रखे, क्योंकि जो पत्रकार इस बारे में बातचीत कर सकते हैं वो भी खुद Bihar से पलायन करके बाहर जाकर पत्रकारिता कर रहे हैं। ऐसे में Bihar में रहकर Bihar में रोजगार तलाशना एक काफ़ी जटिल काम बन चुका है और अगर सरकार ग्रामीण उद्योग को इस तरीके से ख़त्म करती जाएगी तो Bihar जो अपने गांव के वजह से, अपनी संस्कृति के वजह से जाना जाता था, वो जल्द ही एक खंडर बन के रह जाएगा और इतिहास के पन्नों में कहीं धूल खाता हुआ नजर आएगा। आपको हमारी ये पूरी रिपोर्ट कैसे लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही आप किन और मुद्दों पर हमारी रिपोर्ट देखना चाहते हैं और आपके इलाके में रोज़गार की क्या स्थिति है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।